जो तरीका है हमारा मेजर करने का, जो इंस्ट्रूमेंट हम यूज कर रहे थे, वो भी अपने लिमिटेशन तक पहुंच गया। ठीक है, हम अपने लिमिटेशन के चलते इसका आविष्कार किए थे, इंस्ट्रूमेंट्स का आविष्कार किए थे, गणित का सहारा लिए थे, लेकिन अब वो भी अपने लिमिटेशन तक पहुंच गया है। तो अब ऋषि मुनि कैसे कर रहे हैं, या ग्रह नक्षत्रों के बारे में अगर मालूम है, अरुंधति वशिष्ठ नक्षत्र के बारे में मालूम है, अणुओं के बारे में मालूम है, तो कोई मजाक उड़ा सकता है, अच्छा हाँ आपके पास तो टेलीस्कोप था आपके प्राचीन काल में, तो आपने देख लिया होगा नक्षत्र को, हाँ आपके पास माइक्रोस्कोप होगा। तो सारा जजमेंट हम किस बेसिस पे करते हैं कि भारत ने इंस्ट्रूमेंट्स नहीं बनाए हैं, तो वो साइंटिफिक एक्सप्लोरेशन कैसे करेगा, ठीक है, वो रिकॉर्ड, एक्सपेरिमेंट, डेटा का एनालिसिस कैसे करेगा अगर उसके पास डेटा पॉइंट्स नहीं है, ठीक है। यही है कंफ्यूजन कि साइंटिफिक नहीं हो सकती भारत की प्राचीन कम्युनिटी क्योंकि उसने इन्वेंशंस नहीं किए, ठीक है। तो शेयर मैं करता हूं स्लाइड को और देखते हैं कि भारत में जो परंपरा रही है एक्सप्लोर करने की, वो किस प्रकार रही है, वो किस तरह से ज्ञान विज्ञान को ढूंढते हैं या प्राप्त करते हैं। मुझे इस विषय पर व्याख्यान देने के लिए, जो विषय है वो वैशेषिक दर्शन से जाना जाता है, उस नाम से जाना जाता है। तो जो षड दर्शन हम कहते हैं, न्याय, वैशेषिक, सांख्य योग, मीमांसा और पूर्व मीमांसा, ये छह कैटेगरी होती है। तो उसमें ये जो वैशेषिक है इसमें उतना ज्यादा मतलब फोकस नहीं रहता है, क्योंकि अध्यात्म की बातें उतनी ज्यादा है नहीं इसमें। आत्मा के डेफिनेशंस, एटम के डेफिनेशन, अणुओं के बारे में और ब्रह्मांड के बारे में जो भौतिक जगत है उसके बारे में ज्यादा बातें होती है, ठीक है। तो जो पहला विषय है आज का कि आज के जो वैज्ञानिक हैं, वो भारत के हों या बाहर के हों, उनकी एक खोज पद्धति है, वो एक जो ढूंढते हैं, रिसर्च करते हैं, एक्सपेरिमेंट करते हैं, कंक्लूजन तक पहुंचते हैं, उसका एक मेथोडोलॉजी है, ठीक है। और जो हमारे ऋषि हैं वो हमारे एक्सप्लोरर हो गए एंशिएंट टाइम के, ठीक है। तो अभी हम क्या करते हैं, अगर हमें स्पेस में कुछ ढूंढना हो, अंतरिक्ष में, तो हम हबल टेलीस्कोप का सहारा लेते हैं, बहुत सुपर पावरफुल टेलीस्कोप का। और अगर माइक्रोस्कोपिक लेवल पे हम जाते हैं या इलेक्ट्रॉन्स को देखना होता है तो इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप बहुत ही माइन्यूट लेवल पे बहुत हैवी मैग्निफिकेशन के साथ हम जाते हैं, ठीक है।
और जब इंस्ट्रूमेंट का सहारा नहीं मिल पाता है तो हम गणित के पास जाते हैं, मैथ्स के पास जाते हैं, वो डिराइव करता है, वो कुछ ऐसी चीजें बताता है जो हमारे कल्पना से परे हो जाता है, नॉन इंट्यूटिव हो जाता है। तो एक साधन हो गया इंस्ट्रूमेंट एक्सपेरिमेंट के लिए, और दूसरा साधन हो गया मैथमेटिक्स, ठीक है। तो इन दोनों का सहारा हम क्यों लेते हैं? क्योंकि हम ये जानते हैं कि हमारी कैपेसिटी नहीं, हमारी आंखों में इतनी कैपेसिटी नहीं है कि हम तारों को देख पाए, ठीक है। हमारी आंखों में इतनी कैपेसिटी नहीं है कि माइक्रोस्कोपिक लेवल पे हम कुछ जज कर पाए, कुछ ढूंढ पाए, ठीक है। एक लिमिटेशन है, तो हम इंस्ट्रूमेंट्स का सहारा लेते हैं। लेकिन इंस्ट्रूमेंट्स का भी जब हम Physics को देखें कि पहले न्यूटोनियन Physics आई, फिर हम कह रहे हैं एटॉमिक Physics है, फिर न्यूक्लियर Physics है, अभी कह रहे हैं क्वांटम Physics है, यूनिफाइड फील्ड है, तो एक अनसर्टेनिटी प्रिंसिपल आती है क्वांटम Physics में कि आप पोजीशन एंड मोमेंटम दोनों एक साथ मेजर नहीं कर सकते। अब ये क्या है, इस पे उतना नहीं जा करके मैं सीधा ये बोलना चाह रहा हूं कि जो तरीका है हमारा मेजर करने का, जो इंस्ट्रूमेंट हम यूज कर रहे थे, वो भी अपने लिमिटेशन तक पहुंच गया, ठीक है। हम अपने लिमिटेशन के चलते इसका आविष्कार किए थे, इंस्ट्रूमेंट्स का आविष्कार किए थे, गणित का सहारा लिए थे, लेकिन अब वो भी अपने लिमिटेशन तक पहुंच गया है। तो अब ऋषि मुनि कैसे कर रहे हैं, या ग्रह नक्षत्रों के बारे में अगर मालूम है, अरुंधति वशिष्ठ नक्षत्र के बारे में मालूम है, अणुओं के बारे में मालूम है, तो कोई मजाक उड़ा सकता है, अच्छा हाँ आपके पास तो टेलीस्कोप था आपके प्राचीन काल में, तो आपने देख लिया होगा नक्षत्र को, हाँ आपके पास माइक्रोस्कोप होगा। तो सारा जजमेंट हम किस बेसिस पे करते हैं कि भारत ने इंस्ट्रूमेंट्स नहीं बनाए हैं तो वो साइंटिफिक एक्सप्लोरेशन कैसे करेगा, ठीक है। वो रिकॉर्ड, एक्सपेरिमेंट, डेटा का एनालिसिस कैसे करेगा अगर उसके पास डेटा पॉइंट्स नहीं है, ठीक है। यही है कंफ्यूजन कि साइंटिफिक नहीं हो सकती भारत की प्राचीन कम्युनिटी क्योंकि उसने इन्वेंशंस नहीं किए, ठीक है। तो शेयर मैं करता हूं स्लाइड को और देखते हैं कि भारत में जो परंपरा रही है एक्सप्लोर करने की वो किस प्रकार रही है, वो किस तरह से ज्ञान विज्ञान को ढूंढते हैं या प्राप्त करते हैं। अब नाम आता है महर्षि कणाद। तो मेरे विद्यालय में एक श्लोक चलता था, वैज्ञानिकाश्च कपिलः कनाद सुश्रुतस्तथा चरको भास्कराचार्यो वराह मिहिरः सुधी। इस श्लोक में सारे वैज्ञानिकों का नाम है। ये एक श्लोक है, ऐसे एक दो और श्लोक हैं जिसमें भारत के प्राचीन वैज्ञानिकों का नाम है। तो कणाद एक वैज्ञानिक स्वरूप हैं और उन्होंने वैशेषिक दर्शन, अगर हम आसान भाषा में कहें तो जो Physics है उस सब्जेक्ट के बारे में व्याख्यान दिया है। तो अभी जैसा हमने बात किया कि इंद्रियों में दोष है, दोष क्या है, दूर की हम चीजें नहीं देख सकते हैं, धुंधली चीजें हम नहीं देख सकते, है ना। एक रेंज है हमारे इंद्रियों का, हमारे सेंस ऑर्गन्स का, ठीक है। हमारे ईयर का भी एक रेंज है, वो कितना सुन सकता है, कितना जान सकता है।
और अनुमान, ये जो शब्द आ रहा है इसको मैं अभी क्लेरिफाई करने चाहता हूं कि ये गेस नहीं होता है। अनुमान मतलब संस्कृत में जैसे सूर्य को आप देखते हैं तो उसका एक मूवमेंट है, लेकिन आप मूव करते उसको नहीं देखते हैं, उसके डिस्प्लेसमेंट को बस देखते हैं। एक बच्चे को आपने देखा है, अच्छा साइकिल चलाता है तो वो डिस्प्लेस हो जाता है, दूसरे जगह चला जाता है। तो जहां भी डिस्प्लेसमेंट है, एक स्थान से दूसरे स्थान तक स्थान बदल रहा है उस वस्तु का, मतलब उसमें मूवमेंट है। तो सूर्य का क्योंकि स्थान बदल रहा है तो हम जज कर रहे हैं कि उसमें मूवमेंट है। तो इस प्रोसेस को अनुमान कहते हैं। ये एक कॉग्निटिव स्किल सेट को यूज कर रहा है, एक हमारे पास्ट एक्सपीरियंस को यूज कर रहा है, हमारे स्मृति को यूज कर रहा है, ठीक है। तो इसमें भी दोष होता है, हमारे में बहुत सारे दोष हैं। हम लॉजिक कैसे लगाते हैं उसका बेसिस है कि हमारा प्री एजम्पशन क्या है, हमने एजम्पशंस क्या माने हैं, उसके बेसिस पर हम अपने लॉजिक्स लगाते हैं। तो दोष होते हैं उसमें, इसीलिए एक्सप्लोरेशन में जो है वो हमें परेशान कर सकता है, हमें चीजों को ढूंढने के लिए। तो प्रोसेस है, ये योग सूत्र में आता है पहले अध्याय के 20वें सूत्र में, श्रद्धा वीर्य स्मृति समाधि प्रज्ञा पूर्वक इतरेषाम। श्रद्धा वीर्य उत्साह स्मृति समाधि और प्रज्ञा, ठीक है। समाधि शब्द अष्टांग योग में जो आखिरी आता है, जो शुरू होता है यम नियम आसन प्राणायाम प्रत्याहार धारणा ध्यान समाधि, ये 8 वर्ड्स हैं। बहुत लोगों को नए वर्ड्स लग सकते हैं, बट ये आखिरी स्टेज होता है, योग का आखिरी स्टेज होता है समाधि। और समाधि भी कई प्रकार के होते हैं। वो जो शब्द से अभी ये समझ सकते हैं कि नोअर को जानना, कि जो विषयों को जानना चाहता है, सब्जेक्ट्स को भूल जाना, सब्जेक्ट्स का कोई रेलेवेंस नहीं रहना, बस नोअर के बारे में जानना, ये जो स्टेज होता है वो समाधि का स्टेज होता है, ठीक है। तो समर्पण से प्रारंभ हुआ, उत्साह, फिर स्मृति, देन संप्रज्ञात समाधि, एंड देन मिली हमें प्रज्ञा। अब इसी प्रज्ञा के आधार पर हमारा जो प्रत्यक्ष है और अनुमान है और इसके अलावा भी और कई टूल्स हैं जो आते हैं जिससे एक्सप्लोरेशन होता है, वैज्ञानिक खोज की विधियों का आरंभ होता है। नए टर्म लगेंगे ये संप्रज्ञात समाधि, विचारानुगत समाधि, वितर्कानुगत समाधि। अगर इसको हम अभी लीव करते हैं तो जो सब्जेक्ट है उसको समझता कैसे है बच्चा, उसको अगर ध्यान से हम देखना चाहें, एक 2-3 साल का अगर बच्चा है तो पहले साउंड को सुनता है, ठीक है। साउंड जो है वर्णों से निकलता है, कंठ से निकल रहा है, हमारे शरीर से निकल रहा है, एंड देन उसका एक कॉम्बिनेशन एक शब्द बनाता है। फिर वो बच्चा जब धीरे धीरे बड़ा होता है तो उसमें बहुत सारी वोकेबुलरी, बहुत शब्दकोश उसके दिमाग में इकट्ठा होते जाते हैं, स्मृति स्वरूप आते जाते हैं। बहुत सारे शब्दों को जब वो रटने लगता है, ध्वनियों को पहचानने लगता है, फिर उसमें अर्थ करने की कैपेसिटी आने लगती है, क्योंकि वो डिफ्रेंशिएट करना जब तक नहीं सीखेगा कि ये चीज इससे कैसे अलग है, तब तक वो अर्थ को, मीनिंग को नहीं समझ सकता। And the third stage is ज्ञान, जो बहुत विशेष अर्थ को जब हम समझने लगते हैं तो हम ज्ञान कहते हैं। जैसे एक बच्चे को गाय शब्द हमने बताया, अगर गाय उसने देखा नहीं है, उसने फोटो भी नहीं देखा है, तो इंट्रिंसिक मीनिंग कोई नहीं है उसके लिए उस गाय शब्द का, या पेड़ शब्द का कोई मीनिंग नहीं है उसके लिए, ठीक है। तो वो फिर उसके मीनिंग को जानता है, एंड then बहुत बड़ा होने के बाद उसे एक शब्द मिला, अच्छा नील गाय, एक और प्रकार का जानवर है जो गाय जैसा दिखता है, लेकिन अगर उसको प्रॉपर अंडरस्टैंडिंग नहीं है तो वो भेद नहीं कर पाएगा कि ये गाय है कि कोई और जानवर है। तो विशेष प्रकार का अर्थ अंत में मिलता है। तो हमारा जो प्रोसेस है किसी चीज को समझने का, ये तीनों इंटरवाइंड होता है, इंटेंगल्ड होता है, शब्द, अर्थ और ज्ञान। इसी तीनों को अगर तोड़ने हम लगे, ठीक है, शब्द को अलग कर दे, ज्ञान को अलग कर दे, अर्थ को अलग कर दे, तो हमारा जो प्रज्ञा है वो बढ़ता है, ठीक है। तो हम देखिए कि अभी जो डे टू डे लाइफ में हम जीते हैं तो हम करते क्या है, जैसे ही हम कुछ चीज का प्रत्यक्ष करते हैं, हम उसको कंपेयर करते हैं अपनी पास्ट मेमोरी से, पास्ट लाइफ एक्सपीरियंस से, पास्ट एक्सपीरियंसेस से, ठीक है। एंड जो एग्जैक्टली जो जैसा है उसको हम वैसा नहीं जान पाते हैं, वो मिक्स्ड होता है। जैसे बहुत लोग का एक नैरेटिव होगा, बहुत लोग का एक विचारधारा होगी, एक इंक्लिनेशन होगा, तो कोई इवेंट को वो जज करते हैं अपने विचारधारा से, है ना, अपने बायसेस से, अपने प्रेजुडिस से, ठीक है। तो एग्जैक्टली उसे कभी तत्वज्ञान हो नहीं सकता। जो जैसा है उसको एग्जैक्टली वैसा जानना कहलाता है तत्वज्ञान। तो हमें सबसे पहले अपने प्रत्यक्ष को, अपने अनुमान को ठीक करना होगा, और वो योग के माध्यम से जब अंतिम स्टेज आती है धारणा, ध्यान, समाधि, तो वहां पर जो है वो विषय हम समझने लगते हैं। तो ये जो चार शब्द आए थे वितर्क में, सवितर्क, निर्वितर्क और विचार और सविचार, अब इसको अगर हम समझना चाहें तो एक योगी को आप देखिए, वो गुफा में अगर बैठे हैं तो एक डीप डाउन केव में क्यों बैठे हैं और आंख बंद क्यों किए हुए? आंख का अब कोई विषय नहीं रहा। गहरी गुफा में है तो कुछ दूर से उन्हें श्रवण नहीं हो रहा है, सुनाई नहीं दे रहा है, तो कान का प्रयोग नहीं किया।
शरीर बहुत स्थिर है और गुफा के अंदर है तो तेज हवा का झोंका भी उन्हें प्राप्त नहीं हो रहा है, तो जो स्पर्श का सेंसेशन है, टच का सेंसेशन है, वो भी नहीं हो रहा है। वो कुछ बोल नहीं रहे हैं तो वर्ड्स और वाणी का प्रयोग नहीं हो रहा है। एक आखिरी बच रहा है श्वास, क्योंकि जीवित नहीं रह सकते उसको अगर प्रयोग में हम ना लाएं, क्योंकि प्राण से उसका संबंध है। लेकिन आप देखिए एक ही एंटिटी को उन्होंने एक्टिव रखा है, ठीक है, चार को सशक्त कर दिया है, रोक दिया है, स्टॉप कर दिया है, ठीक है। तो विषय उन्होंने पकड़ा नदी की एक ध्वनि धारा, गंगोत्री के पास बैठे हैं, नदी की जो धारा आ रही है, ध्वनि आ रही है, वो निरंतर एक साउंड आ रही है, उसी पे वो फोकस किया जा रहा है, ठीक है। अब शब्द अर्थ ज्ञान वहां पर अगर वो तोड़ सकते हैं, सिर्फ अर्थ को वो समझ सकते हैं, तो वो एक समाधि की स्थिति में पहुंचते हैं, ठीक है। ये पहले स्टेज की समाधि है कि भौतिक किसी वस्तु पर जो शब्द, रस, रूप, गंध, स्पर्श, ये जो पांच सेंसेशन है हमारा, उसमें से किसी एक सब्जेक्ट को लिया है, बाकी सब्जेक्ट को रोक के रखा है, तो एक समाधि की स्टेज पहुंची। इसके बाद वो फिर माइन्यूट लेवल पे विषय बदल देते हैं। अब वो विषय बदल देते हैं कि ये जो रिसेप्टर्स हैं, तन्मात्राएं हैं, सूक्ष्म भूत है, वही अब विषय रहेगा। विषय रहेगा कि जैसे कहा जाता है श्वास पे ही ध्यान दो, है ना, श्वास पे ही फोकस करो, तन्मात्राओं पे फोकस करो। तो ये भौतिक जगत से थोड़ा सा सूक्ष्म जगत पे, स्थूल से थोड़ा सा सूक्ष्म की ओर हम बढ़े। तो उनका जो ध्यान है, उसका जो सब्जेक्ट है, वो माइक्रो लेवल पे जाते जा रहा है, ठीक है। तो एक ऐसा स्टेज आएगा जब उनको अध्यात्म प्रसाद प्राप्त होगा और उनकी चित्त जो है दृढ़ हो जाएगी। योग सूत्र के अनुसार चित्त मन को कहते हैं, ठीक है। और सारा जो एक्सप्लोरेशन है उसका जो जड़ है वो मन से ही उसका संबंध है। ये जो हम मन कहते हैं कि हमारा मन नहीं कर रहा है, मन विचलित हो गया है, मन परेशान हो गया है, पास्ट लाइफ में जी रहा है, एंजाइटी डिसऑर्डर है, भविष्य को लेकर चिंतित है, ये सब मन ही करता है, ठीक है। तो ये हम कहते हैं डिस्टर्बेंस ऑफ माइंड है। पानी में पत्थर किसी ने मार दिया है, पानी जैसे ही शांत होगा आपको अपना चेहरा बहुत क्लीन दिखेगा। तो ये जो एक्टिविटीज है मन की, उसको सशक्त करके, चित्त को दृढ़ करके, उसका जो ट्रू पोटेंशियल है उसको एक्सप्लोर करने के डायरेक्शन में योगी जा रहा है, ठीक है। और अंत में ये जो संप्रज्ञात समाधि वाला स्टेज में हम बात किए तो उसको एक प्रज्ञा प्राप्त होती है, उसी के, उसे हम कहते हैं ऋतम्भरा प्रज्ञा। अब ऋतम्भरा प्रज्ञा का खासियत ये है कि आपको जब भी कोई चीज मालूम होगी तो श्योरिटी के साथ मालूम होगी। मतलब जब हम कोई चीज पढ़ते हैं तो उसमें हमारा संशय, डाउट रह जाता है कि थोड़ा सा डाउट रह गया मेरे दिमाग में, या समहाउ जैसा बुक पढ़ रहे हैं वो राइटर के हिसाब से उसकी जो विचारधारा है वो मेरे को इन्फ्लुएंस करेगी, ठीक है। मेरा जो एक्सपीरियंस है लाइफ का, हम उस लेंस से उस चीज को जज करेंगे। तो समहाउ प्योरली किसी नॉलेज को हम ले नहीं पाते हैं, और इसलिए वो हमारे जो साइंटिस्ट हैं वो मैथ्स का इस्तेमाल कर रहे हैं और इंस्ट्रूमेंट का इस्तेमाल कर रहे हैं। हमारे day to day cognitive skill set जो हमारा है, इंट्यूटिव माइंड है, उसका इस्तेमाल साइंस नहीं करना चाहता है, ठीक है, क्योंकि इसमें बहुत सारे डिस्टर्बेंस हैं, बहुत सारे एरर हैं, कॉग्निटिव एरर हैं हमारे जो डे टू डे लाइफ में हम जैसे जज करते हैं चीजों को। लेकिन ऋतंभरा प्रज्ञा अगर आप प्राप्त कर रहे हैं, जो पहले भौतिक वस्तुओं पर ध्यान करके प्राप्त हुआ, समाधि करके प्राप्त हुआ और फिर सूक्ष्म भूत पर प्राप्त हुआ, तो वहां से फिर आपको जो भी नॉलेज होगा वो श्योरिटी के साथ होगा और वो अनुमान और प्रमाण से एक लेवल ऊपर का नॉलेज होगा, ठीक है। तो जो योग का आखिरी, अष्टांग योग का जो आखिरी तीन स्टेज होता है उसको हम कहते हैं धारणा, ध्यान, समाधि। अभी समाधि शब्द हमने देखा कि सेसेशन ऑफ जो चित्त है, चित्त को सब्जेक्ट ही अब हमने नहीं दिया, चित्त को जब सब्जेक्ट हमने नहीं दिया तो चित्त जो है शांत हुआ, शांत हुआ तो उसकी कैपेसिटी बढ़ गई समझने की, जानने की, और वो ट्रूली तत्व ज्ञान को समझने लगा। तो योग में हम जो शुरू में करते हैं वो क्या करते हैं, आसन करते हैं, प्राणायाम करते हैं। तो इस स्टेज को जब भी कोई पार करता है, मतलब पांच साल उसने किया, दस साल किया, पंद्रह साल किया, बीस साल किया, प्राणायाम अगर किया, तो उसमें क्या आ जाता है, प्रत्याहार। मतलब इंद्रियों जो है, हमारी जो सेंस ऑर्गन है वो हमारे कंट्रोल में आने लगती है, ठीक है। हम इंद्रियों के अकॉर्डिंग ना सोचने लगते हैं ना समझने लगते हैं, हम अपने स्वरूप के अकॉर्डिंग जानने और समझने लगते हैं, ठीक है। तो जब ये स्टेज आती है तब हम बोलते हैं कि अब धारणा के हम लायक हो गए। धारणा जिसको हम लोग फोकस जो डे टू डे लाइफ में बोलते हैं उसको लोग ध्यान कहने लगते हैं, बट वो ध्यान नहीं है, वो धारणा है। किसी एक विषय पर, किसी एक विषय पर जाप करना, परिक्रमा करना, पारायण करना, मंत्रों का जाप करना, किसी एक चीज पर फोकस करना, है ना। या अर्जुन जो है चिड़िया की आंख को जो वो देख रहा है, वो चिड़िया की आंख को देख रहा है, वो पूरा चिड़िया को भी नहीं देख रहा, पेड़ को भी नहीं देख रहा। तो ऐसी जो स्थिति है वो धारणा की स्थिति है। ये प्रोलॉन्ग अगर हो जाएगी, ये थोड़ा इसका स्पैन अगर हम बढ़ा दें, कॉन्टिन्यूटी हम बढ़ा दें, तो वो ध्यान वाली स्टेज में हम पहुंच गए। और ये और अगर हम प्रोलॉन्ग करते हैं, बहुत ज्यादा प्रोलॉन्ग कर देते हैं, तो सब्जेक्ट एंड द नोअर के बीच का जो डिफरेंस है वो खत्म हो जाता है, सिर्फ नोअर बचा रह जाता है, जिसको हम कहते हैं आत्म साक्षात्कार हो गया, ठीक है। जीवात्मा का पता चला, ठीक है। जीवात्मा का पता तभी चल रहा है जब हम सारे इंस्ट्रूमेंट्स जो है, सारे मशीन को यूज करना बंद कर दिए, और तब हमें पता चला उसका बैटरी कहाँ पर है, उसका पावर सोर्स कहाँ पर है, ठीक है। जब जितने हम ऑर्गन्स को यूज कर रहे हैं, बुद्धि को यूज कर रहे हैं, मन को यूज कर रहे हैं, सेंसेस को यूज कर रहे हैं, तब तक हमें कभी नहीं पता चलता कि इन सबको चला कौन रहा है, ठीक है। तो धारणा, ध्यान, समाधि अगर इन कॉम्बिनेशन हम बात करें तो उसको संयम कहते हैं। ये पेशेंस वाला संयम नहीं है, धारणा प्लस ध्यान प्लस समाधि, मतलब किसी एक चीज पर आपने धारणा किया, जैसे कि एक एक कोई दिया है, उसकी बत्ती है, उस पर आपने धारणा किया, उसी पर आपने ध्यान किया, उसी पर आपने समाधि ली, तो हम कहेंगे कि संयम आपने किया उस दिए पर, ठीक है। अब ये जो टूल है, यही टूल है एक्सप्लोरेशन का। पहले हमने क्या प्राप्त किया? ऋतंभरा प्रज्ञा। सबसे पहले हमने देखा कि योगी जो है पहले अनुमान, अपने प्रमाण, अपने प्रत्यक्ष प्रमाण, अपने स्मृति, अपने संस्कार, अपना लॉजिक, अपनी रैशनैलिटी, उसको ठीक करने के लिए चित्त को सशक्त किया, ठीक है। इसके बाद ऋतंभरा प्रज्ञा वो प्राप्त कर लिया। और शुरुआत कहां से की थी? श्रद्धा, वीर्य, स्मृति, समाधि एंड then प्रज्ञा। अब वो लायक है, अब वो हर जगह कहीं भी वो संयम का इस्तेमाल कर सकता है। अब संयम का इस्तेमाल अगर करता है वो, देखिए, अगर चंद्रमा पे वो कर रहा है, चंद्रमा पर वो देख रहा है, धारणा किया उसने, प्रोलॉन्ग स्टेज तक कंटिन्यू किया, ध्यान हुआ एंड then समाधि हुई, तो उसे क्या प्राप्त होगा? तारों की ठीक ठीक स्थिति की जानकारी होने लगेगी, ठीक है। अब ये जो ज्योतिष हम समझ रहे हैं या खगोल शास्त्र हम समझ रहे हैं या सूर्य सिद्धांत को पकड़ रहे हैं, ये सब विषय एक्सप्लोर कैसे किया जा रहा है विदाउट टेलीस्कोप? तो हम इंस्ट्रूमेंट को यूज नहीं कर रहे हैं, हम स्वयं को यूज कर रहे हैं, क्योंकि हम मान रहे हैं कि सबसे कॉम्प्लिकेटेड इंस्ट्रूमेंट हम हैं। इसको मैन्यूवर करना, मॉडिफाई करना, अपग्रेड करना हमें आना चाहिए। हमें मैनुअल ही नहीं पता, ड्राइविंग मैनुअल, कि हमारे शरीर को, हमारे मन को चलाते कैसे हैं। उसकी जो कैपेसिटी है उसको ही जो हम अनुभव में लाते हैं, एक्सपीरियंस में लाते हैं, हमें लगता है वही उसका लिमिटेशन है। बट इस लिमिटेशन, इस बैरियर को तोड़ा जा सकता है जब आप प्रज्ञा प्राप्त करते हैं, ठीक है। फिर देखिए ध्रुव तारे में अगर जो पोल स्टार कहते हैं उसमें अगर संयम करते हैं तो तारा समूह की गति का ज्ञान हो जाता है। ये जो कह रहे हैं कि अरुंधति और वशिष्ठ नक्षत्र जो है ये कैसे पता चल जा रहा है, बहुत माइक माइन्यूट लेवल पे इतने नक्षत्रों का ज्ञान कैसे हो जा रहा है, है ना। तो इसका भी जो जो कारण है वो है संयम। संयम किसको कह रहे हैं? धारणा प्लस ध्यान प्लस समाधि। नाभि चक्र में नाभि पर अगर आप संयम कर रहे हैं, वहीं पर ध्यान, धारणा, वहीं पर ध्यान, वहीं पर समाधि, तो पूरे शरीर की संरचना आपको प्राप्त हो जा रही है। तो एनाटॉमी आपको शरीर काट कर शरीर को जानने की आवश्यकता नहीं हो रही है। तो इसको क्या कहा जाता है? सिद्धियां प्राप्त हो गई है। ये सिद्धि है, kind of super natural powers है, लग रहा है। लेकिन ये सुपर नेचुरल पावर्स नहीं है, ये इनबिल्ट सोए हुए इनएक्टिव पावर्स हैं जो मनुष्यों को दिए गए हैं, लेकिन मनुष्य उसको इसलिए नहीं जान पाता है क्योंकि वो भौतिक जगत में फंसा रहता है, वो सेंस ऑर्गन्स के लिए जीता है, वो प्लेजर के लिए जीता है। इसीलिए ये जो वैराग्य शब्द है, बहुत लोगों को लगता है कि अरे यार क्यों दुनिया सब कुछ संसार छोड़ने की बात हो रही है, लेकिन ये जो बात है कि जो फुल कैपेसिटी है वो सिर्फ मोक्ष लेने के लिए नहीं बना है। समाधि का तो आखिरी स्टेज मोक्ष है, लेकिन बीच का एक इंटरमीडिएट स्टेज ऐसा है जहां पर सिद्धियां आने लगती है। तो महर्षि कणाद ने कई नियम जो है, कई सूत्र स्वरूप उन्होंने दिया है। जैसे कि ये दूसरे अध्याय में जो पहले आह्निक में तेईसवां जो सूत्र है उसमें ये कहते हैं संयोग होने पर ही कर्म क्षीण होता है। कर्म जो है एक्चुअली वैशेषिक दर्शन में मोशन को कहा जाता है, ठीक है। ये जो हम जीवन में कहते हैं कि कर्म उसने खराब किया है, अच्छा किया है, वो वाला कर्म नहीं है, मोशन वाला है, ठीक है। ट्रांसलेशन मोशन अगर कह दें, ठीक है, तिरछे से बॉल जा रहा है, अपवर्ड है, डाउनवर्ड है, साइडवेज है, जितने काइंड ऑफ मोशंस हैं उसको कर्म कहा जाता है। तो अगर आप उसको इंटरप्ट नहीं करेंगे, बॉडी को इंटरप्ट नहीं करेंगे, तो वो कंटिन्यू करेगा मोशन में। तो न्यूटन का जो पहला नियम है वो होता है Law of inertia. अगर कोई अपनी स्थिति में है, कोई वस्तु, कोई ऑब्जेक्ट, तो इनएबिलिटी है उसमें खुद से, स्वयं से अपनी स्थिति बदलने की। अगर कोई मोशन में है तो वो रुकेगा नहीं, कोई रुका हुआ है तो मोशन में आएगा नहीं, है ना। और इसी के लिए रिक्वायरमेंट होता है फोर्स का। तो यहां पर यह कहा जा रहा है कि संयोग होने पर ही कर्म क्षीण होगा। ये जो मोशन है वो तभी रुकेगा जब उसको रोकने वाला कोई कंजक्शन होगा, तभी वो चीज रुकेगी। एक और सूत्र आता है ये जो पांचवें अध्याय में कि in absence of force there is no upward motion, sideward motion और मोशन इन जनरल, ठीक है। मतलब Law of inertia का जो दूसरा वाला पार्ट था कि मोशन में अगर है, ठीक है, और फोर्स जो है अगर एब्सेंस है तो वो कंटिन्यू करेगा, एंड फोर्स अगर नहीं होगा तो कोई अगर जीरो मोशन में है तो वो मोशन में आएगा नहीं, ठीक है। तो पहला जो लॉ है उसको देखिए दो सूत्रों में अलग अलग रूप से हम तोड़ते हुए देखते हैं। अब हम वहां पर पैरेलल नहीं ड्रॉ करेंगे कि तीनों जो नियम हैं, तीनों जो नियम है वो बड़ा अच्छे से लाइन से जो है आपको मिल जाते हैं, क्योंकि जो फ्रेमवर्क होता है सोचने का, जो तरीका है, जीवन को समझने का तरीका है, प्रकृति को समझने का तरीका है, हमारा और उनके में बहुत सारे अंतर है। हमारा जो तरीका रहा है दर्शन शास्त्र का वो रहा है कि दुखों की निवृत्ति, मुक्ति प्राप्त करना, तो कणों को समझना, ब्रह्मांड को समझने के लिए हम बस ये जो है डाइसेक्शन कर रहे हैं, चीजों को तोड़ तोड़ कर देख रहे हैं, ठीक है। तो कार्य कारण सिद्धांत जो हम कहते हैं, इसी से बहुत सारी अंडरस्टैंडिंग आपको आ सकती है। आप देखो बहुत सिंपलिस्टिक लगता है सोचने में, लेकिन ये बहुत ही ब्रॉड है, बहुत बड़े डायमेंशन को कवर करता है। तो science का जो शुरुआत है, उसका जो फिलोसफी कहते हैं, तो उसमें कहते हैं एक्स निहिलो निहिल फिट, जीरो से जीरो ही निकलेगा। अगर कहीं से कुछ निकल रहा है तो वो जीरो से नहीं निकल सकता है। If there is something then it can evolve into something, ठीक है। तो बालू का जो कण है, सैंड का जो पार्टिकल है, उसमें से बरगद का पेड़ नहीं निकलेगा, है ना। बरगद का जो सीड होगा, बरगद का जो प्लांट होगा, उसमें से ही बरगद का पेड़ निकलेगा, बहुत ऑब्वियस है। तो इसको अगर हम एक्सपैंड करें तो ब्रह्मांड जिस चीज से भी बना है वो पूरा का पूरा ब्रह्मांड है। आप कार्य कारण सिद्धांत से समझ सकते हैं। जिसको हम कह रहे हैं उस, उस बीज को कहते हैं प्रकृति, प्रकृति बिफोर क्रिएशन, जिसमें हम कहते हैं सत्व रजतम, इन तीनों का कॉम्बिनेशन है, इक्विलिब्रियम में है। ये इक्विलिब्रियम जब टूटता है तो पूरे सृष्टि का निर्माण होता है, है ना। तो बीज मतलब भगवान की अगर हमें समझ लेनी है, परमात्मा की समझ हमें लेनी है, तो वो सृष्टि बनने के बाद उनकी एंट्री हो रही है तो वो अवतार होंगे, वो स्वयं परमात्मा स्वरूप नहीं होंगे, क्योंकि पूरी जो परमात्मा है, जो हम मांडुक्य उपनिषद से देखते हैं कि भगवान सृष्टि बनाते ही नहीं है, केवल बनते भी हैं। तो पूरी सृष्टि ही क्या है, वो भगवान का ही स्वरूप है, ठीक है। तो कार्य कारण सिद्धांत जो है आपको बहुत सारे सब्जेक्ट्स और बहुत सारे डायमेंशंस को समझने में मदद करता है। और ये भी एक एक्सपैंड इसको अगर हम करना चाहें तो कुम्हार का जो एग्जाम्पल है, जो पॉटर का एग्जाम्पल है, तो पॉटर कैसे बनाता है घड़े को, तो वो मिट्टी पहले लेता है, ठीक है, उसको कहते हैं उपादान कारण, समवायी कारण, है ना, वो एक कारण है, रीजन है। वो बनाने वाला कुम्हार भी जरूरी है, एंड then वो पार्टिकल्स जो है, वो मिट्टी के पार्टिकल्स का संयोग होना, उनका जो कंजक्शन होना, वो बहुत जरूरी है। अगर बिखरे हुए रहेंगे मिट्टी के कण तो घड़ा नहीं बनेगा। तो तीन चीज आ रही है, कपास का प्रयोग हो रहा है, कॉटन का प्रयोग हो रहा है, मिल में जो बैठा व्यक्ति है उसका जरूरत है, वो जो मशीन का जरूरत है जो उस कॉटन को धागे में बदलेगा और धागे को एक साथ कंबाइन करेगा। तो कार्य कारण सिद्धांत से सृष्टि के निर्माण की भी जब अंडरस्टैंडिंग ली जाती है तो वहां पर बात होती है कि अच्छा कोई बनाने वाला होगा और किसी चीज को बनाया गया होगा, तो पुरुष कहते हैं कि वो बनाने वाला है, और जो बन रहा है जिसमें ये सारे काम हो रहे हैं, जो प्राइमोडल, प्राइमल हम कहें जो तत्व है, एंटिटी है, वो प्रकृति हो जाती है, ठीक है। तो ये जो अंडरस्टैंडिंग है वो सांख्य तक जो है पूरा एक्सपैंड होता है। फिर टाइम की डेफिनेशन वैशेषिक दर्शन में आपको दिखाई देती है, और ये इतना शानदार है, मतलब इसको अगर ध्यान से अगर हम देखना चाहें तो क्या कहा जा रहा है कि जो समय के साथ बदलता है, जो चेंज होता है, उसका कारण टाइम है, और जो चीज नहीं बदलती है वो समय से परे है, वो टाइम से, वो बियॉन्ड टाइम है।
ठीक है, तो इंस्ट्रूमेंट्स पे अब हम आते हैं। कोई चीज इंस्ट्रूमेंट मेजर कैसे करता है, हार्ट बीट मेजर कैसे करता है? हार्ट बीट में कुछ परिवर्तन होता है, ब्लड प्रेशर में कुछ परिवर्तन होता है, तो इंस्ट्रूमेंट पता कर पाता है। कोई व्यक्ति अगर मर गया तो उसका जो हार्ट बीट है वो ग्राफ क्या आता है, एकदम एक स्ट्रेट लाइन आता है, कोई चेंज ही नहीं है, कोई ग्राफ नहीं बन रहा है। ठीक है, तो हम कह रहे हैं ये व्यक्ति जो है वो मृत्यु को प्राप्त कर लिया है। तो चेंज को मेजर कर रहा है इंस्ट्रूमेंट। कोई टेम्परेचर को मेजर करना है तो उसको पहले जीरो पे हमने सेट किया है, तो फिर हम अपनी बॉडी में लगाते हैं, तो एक चेंज आया तो इंस्ट्रूमेंट जो है उसका जो पारा है, मरकरी है, वो अपना रिजल्ट उसने दिया। अगर कोई चीज बदल नहीं रही है तो उसको इंस्ट्रूमेंट नाप ही नहीं सकता है, जैसे आत्मा। इसलिए इसको इंस्ट्रूमेंट्स नहीं नाप सकता क्योंकि ये बदल नहीं रहा है, ये अपनी कैरेक्टरिस्टिक नहीं बदल रहा है, ये जो है वो है। अगर इसका कोई हम बेसलाइन सेट करते और फिर आत्मा कुछ बदलता, अपना स्वरूप बदलता, तो फिर इंस्ट्रूमेंट उस चीज को नाप लेता। एक थॉट एक्सपेरिमेंट के रूप में बोल, बोल रहा हूं मैं। तो जो चीज नहीं बदल रही है उसको इंस्ट्रूमेंट्स नहीं नाप सकते, उसको इंद्रियां, हमारे सेंस ऑर्गन्स उसको फील नहीं कर सकते हैं। ठीक है, एंड टाइम के वो परे है, क्योंकि time is the measurement of change. ये है टाइम का डेफिनेशन वैशेषिक दर्शन में। कोई चीज बदल रही है उसका जो निमित्त कारण है वो टाइम ही है, काल ही है। ठीक है, तो सृष्टि के अंत में हम कह रहे हैं वो जो काल है, काल में सब समा जा रहा है, तो वो सृष्टि का निर्माण हो रहा है, फिर वो एक्सपैंड कर रहा है और फिर सिकुड़ जा रहा है। तो काल जो है वहां पर एग्जिस्ट नहीं कर रहा है जब एंड में फिर से जो है सब चीज जो है वो परमात्मा में समा गया। और ये जो श्लोक है ये अणुओं के ऊपर बात होता है। तो कणाद ऋषि को जो इंटरनेट पे भी आप सर्च करेंगे, कहीं भी आप देखेंगे तो कहेंगे कि ये जो एटॉमिक थ्योरी ऑफ भारत है, इंडिया है, वो Newton, John Dalton, Niels Bohr, इन सब के पहले, रदरफोर्ड के पहले जो है भारत में कई हजार साल पहले Rishi Kanad ने दिया। अब Rishi Kanad ने अणु बोला था और हमने उसको एटम नाम दे दिया, बट समहाउ अणु और एटम एग्जैक्टली सेम नहीं है, उसको हम देखेंगे। तो यहां पर उन्होंने एक आकार दिया है कि जो भी नित्य है, जो चेंजिंग नहीं है, जो इटर्नल है, वो प्रॉपर्टी रखता है राउंडनेस की। ठीक है, तो ये बताता है कि आत्मा जो है उसका शेप राउंड है।
यहां पर यह विषय जो है कभी बात ही नहीं कर रहा है कि आत्मा होता है कि नहीं होता है। यहां पर आत्मा एज अ द्रव्य है कहते हैं वैशेषिक दर्शन में, और वो पूरा डाइसेक्ट करता है कि आत्मा क्या है, उसकी प्रॉपर्टी क्या है, वो, उसका शेप क्या है, ठीक है, और टाइम से उसका क्या संबंध है, जीवात्मा से उसका क्या संबंध है, ये परमात्मा से क्या संबंध है। तो वैशेषिक दर्शन देखिए एक ऐसा Physics है जो कॉन्शियस एंटिटी पे भी बात कर रहा है, है ना, सिर्फ Physical वर्ल्ड के बारे में नहीं बात कर रहा है। ये ऐसा Physics है जो ऑब्जर्वर को भी डील कर रहा है। तो अभी की जो Physics है उसमें सबसे बड़ा जो अभी पैराडॉक्स आता है या जो लोगों में क्यूरियोसिटी है कॉन्शियसनेस को समझने की, ये क्वांटम मैकेनिक्स क्या है, ये न्यूरोलॉजी क्या है, ठीक है। और ये कब से आई ये क्यूरियोसिटी? जब यंग्स डबल स्लिट एक्सपेरिमेंट हुआ तो उसमें देखा गया कि ऑब्जर्वर के अकॉर्डिंग रिजल्ट्स आ रहे हैं। ऑब्जर्वर अगर दूसरे ढंग से ऑब्जर्व कर रहा है तो एक्सपेरिमेंट के रिजल्ट बदल जा रहे हैं, ठीक है। इंस्ट्रूमेंट्स जो है वो कैपेबल नहीं है, एक एक पॉइंट के बाद जो है वो कैपेबल नहीं हो पा रहे हैं, तो हम कह दे रहे हैं कि अब ये हमारा लिमिटेशन है, अनसर्टेनिटी, आप एक ही चीज को नाप सकते हैं। लेकिन हमारे ऋषि जो है, आप अगर मैं समराइज करना चाहूँ कि आज हमने क्या बात की, कॉम्प्लिकेटेड है थोड़ा सा, नए वोकेबलरीज आए हैं, लेकिन आप ये देखिए अगर लेमैन टर्म में अगर हम समझना चाहें तो हम चीजों को कैसे समझते हैं, किसी चीज को देखते हैं, उसके बाद लाइफ टाइम हमारी जो मेमोरीज है, ठीक है, हमारी जो अंडरस्टैंडिंग है सब्जेक्ट्स की, उससे हम कंपेयर करते हैं, ठीक है, एंड then हम ये भी जानते हैं कि हमारे आंखों में उतनी कैपेसिटी नहीं है कि चीजों को जो जैसी घट रही है एग्जैक्टली वैसे समझ पाए, सेंस ऑर्गन्स में उतनी कैपेसिटी नहीं है, हमारी रैशनैलिटी उतनी प्योर नहीं है क्योंकि हमारे प्रेजुडिस हैं, हमारी जो प्रोसेस है लॉजिकल डिडक्शंस की वो भी एजम्पशंस पे आधारित है। इसीलिए आज का जो science है वो बोलता है प्रत्यक्ष को हम नहीं मानेंगे, मतलब हमें प्रूफ दो, हमें लॉजिकल डिडक्शंस दो, हम प्रत्यक्ष को नहीं मानेंगे। हमें अगर 90 डिग्री दिख रही है, जो डॉक्टर सी के राजू भी बोलते हैं कि भारत का जो गणित है वो प्रत्यक्ष प्रमाण पर आधारित है, और जो बाहर का है वो one plus one equal to two को भी 180 पेज में प्रूफ करते हैं, क्योंकि नहीं, हम प्रत्यक्ष को जब बोले हैं, जो लाइव हमारा एक्सपीरियंस है, कॉग्निटिव एक्सपीरियंस है, उसको हम सीधे सीधे यूज नहीं करेंगे क्योंकि उसमें एरर है और वो वहां पर सही है। बट ये वो भूल गए कि हम इस कॉग्निटिव सेंस को हम अपने प्रत्यक्ष को ही पहले ठीक कर सकते हैं। ऐसा कर सकते हैं, आप ऑटोबायोग्राफी ऑफ योगी पढ़ेंगे, बहुत सारे योगियों के बारे में पढ़ेंगे तो वो बताएंगे कि वो पहाड़ों के पीछे देख पा रहे थे। ये संभव कैसे है? मतलब उन्होंने उनका जो प्रत्यक्ष है वो इतना एक्सपैंड कर गया है कि वो स्पेस कर्ल हो रहा है और वो पहाड़ के पीछे भी देख पा रहे हैं। फिर अनुमान आ रही है, उन्होंने स्मृति को इतना शुद्ध किया हुआ है। हमारे कई अंडरस्टैंडिंग इवेंट्स वो पॉलिटिकल इंक्लिनेशन की वजह से होता है, कोई बीजेपी सपोर्टर होता है, कोई कांग्रेस सपोर्टर होता है, कोई आप सपोर्टर होता है, तो हर इवेंट को हम उस हिसाब से जज करते हैं जिसके हम सपोर्टर होते हैं, जिसके हम साइड लेते हैं। तो अनुमान में भी फॉल्ट है, है ना। तो प्रत्यक्ष अनुमान ठीक हो गई। अब, अब हमारी कैपेसिटी बढ़ने के लिए मन की कैपेसिटी को हमें बढ़ाना है, क्योंकि ये सब काम जो है मन करता है, मन ही कॉन्टेम्पलेट करता है, कॉम्प्रिहेंड करता है। तो मन का जो डिस्टर्बेंस है उसको हम पहले एकदम सेटल डाउन करेंगे, उसके लिए हम योग पे गए। तो योग के प्रोसेस में अष्टांग योग में जो कहे कि यम नियम आसन प्राणायाम फिर प्रत्याहार, ये पाँच स्टेज पहले हमने अचीव किया है। अब लास्ट जो तीन स्टेज है उसको एज अ टूल इस्तेमाल करेंगे हम एक्सप्लोर करने के लिए, धारणा, ध्यान और समाधि को, जो आखिरी स्टेज है, ठीक है, जिसको हमने संयम कहा। अब ये हम सब्जेक्ट बदल सकते हैं। अगर हम किसी व्यक्ति पर, किसी व्यक्ति के स्वयं के संस्कारों पर करें, जो इंप्रेशंस है, माइंड के इंप्रेशंस हैं, तो हम अपने पूर्व जन्म को जान लेते हैं, ये योग सूत्र कहता है, ठीक है। तो ये कहाँ से संभव हुआ? धारणा, ध्यान एंड समाधि से। समाधि is the ultimate stage जिसमें आप प्योर एक नोअर के रूप में बस होते हैं, ठीक है। आपका इनहेरेंट कोई सब्जेक्ट नहीं होता है, आप बाहर एक, एक ही विषय को, थाउजेंड्स ऑफ सब्जेक्ट्स में से एक ही विषय को पकड़े हैं जिसका आपको पास्ट, उसका फ्यूचर, उसकी कैरेक्टरिस्टिक, उसका आणविक स्तर, एटॉमिक लेवल, उसकी प्रॉपर्टीज, उसकी कैरेक्टरिस्टिक्स को समझना है। तो यहाँ पर आपने देखा कि ग्रह नक्षत्र को भी जान ले रहे हैं, शरीर की अवस्था को भी जान ले रहे हैं, दूर की ध्वनि को भी जान ले रहे हैं, और कई सिद्धियों से ये जो शक्तियाँ प्राप्त हो रही उसके आधार पर ये कह रहे हैं। और ये जो प्रज्ञा है ये ऋतंभरा प्रज्ञा होती है, इसमें डाउट नहीं होता है। इसलिए जब ऋषि मुनि लिखते हैं तो उसको हम कहते हैं शब्द प्रमाण। उसको आप डाउट मत करिए, क्योंकि वो अल्टीमेटली प्रज्ञा के आधार पर लिखा गया है। वो इतने कन्विक्शन से, इतनी प्योरिटी से वो चीज लिखी हुई है कि वो आपके आज के इंस्ट्रूमेंट्स और आज की कॉग्निटिव स्किल सेट उसको नहीं प्राप्त कर सकती है। धन्यवाद।
धन्यवाद रवि जी, आपने बहुत अच्छा एक्चुअली प्रेजेंट किया है। मेरा जो क्वेश्चन है वो Jain Darshana के मतलब उससे है। तो Jain Darshana भी इसी चीज से शुरू होता है कि पुद्गल और आत्मा में भेद समझना, और फिर उसके बाद अ, अरिहंत की पहचान को समझना, और अरिहंत की पहचान में यही तीनों बातें आती है कि जो वीतराग है, जो सर्वज्ञ है और जो हितोपदेशी है। तो वीतरागता वही कि, अ, सेंसेस पे कंट्रोल, अपनी, अ, जैसा कि आपने बोला था कि, अ, अपनी इंद्रियों पे वश, और फिर उसके अ, जब इंद्रियों पे वश होता है उसके बाद ही हम तीनों काल को भूत, भविष्य और वर्तमान को एक साथ अ, एक नज़र से परख पाते हैं और फिर हम हित हित का उपदेश दे पाते हैं। लेकिन आपने बोला कि जो ऋषि-मुनि होते हैं वो मोक्ष तक नहीं अ, जाते हैं शायद, हो सकता है मैंने गलत समझा। वो मोक्ष तक ना जाके उससे पहले शायद सर्वज्ञ तक अ, रुक के और किसी एक वस्तु पे चिंतन करके तत्व ज्ञान अ, समझ के और फिर अपना वो दे पाते हैं। तो इन दोनों में डिफरेंस क्या हुआ? क्योंकि जैन दर्शन इसको बहुत ही अलग रूप में देखता है। जब आप बिल्कुल मटेरियलिस्टिक वर्ल्ड से डिटैच्ड हो तो आ, आप सीधे उसके बाद में आप तब आप सर्वज्ञ बन पाते हो। और जब आप सर्वज्ञ हो गए हो तो फिर आपका साइंटिफिक वाला जो टेम्परमेंट है वो रहता है, लेकिन फिर भी आप वो सब चीजें वो कर मतलब हित का उपदेश देंगे तभी तो आप ये सब चीजें समझा पाएंगे अ, जीव को उनके समझने की कैपेसिटी के अकॉर्डिंग। तो व्हाट इज़ द डिफरेंस, मैं थोड़ा वो आपसे समझना चाहती
ओके, यहाँ पर जो समाधि होती है वो दो प्रकार की समाधि हम लोग बोलते हैं। एक होती है संप्रज्ञात समाधि, एक होती है असंप्रज्ञात समाधि, ठीक है। और शरीर भी वैशेषिक दर्शन में दो बताए गए हैं, योनिज और अयोनिज। जो माता पिता से जन्म लेता है वो एक शरीर होता है, और एक ऐसा शरीर होता है जो बिना माता पिता के ही जन्म लिया है। ये भी मेंशन है वैशेषिक दर्शन में। तो जो वेरी फर्स्ट ऋषिज हैं, जो जो वेद लिखना प्रारंभ कर रहे हैं, ठीक है, जो कह रहे हैं कि सृष्टि का जब निर्माण हो रहा है, तो वहां पर जो है वो जो जैसे सृष्टि हमारी चलती है वैसे उनका जन्म नहीं हुआ है, ठीक है। और ऐसा नहीं कि वो मुक्ति नहीं चाहते हैं, लेकिन ये एक इंटरमीडिएट स्टेज है, एक इंटरमीडिएट स्टेज है जिसमें प्रज्ञा हमें मिल जाती है। होता क्या है कि इसको भी त्यागना पड़ता है। जो कहते हैं कि राजसिक और तामसिक को तो आपने डाउन कर दिया, अगर सात्विक को भी नहीं छोड़ा तो आपको मुक्ति नहीं मिलेगी, ठीक है। तो ये प्रज्ञा जो ऋतंभरा प्रज्ञा हमने देखा, वहां तक हम इसलिए रुक गए क्योंकि वहां से ही पॉसिबल है ये संयम को करना, एंड सब्जेक्ट को एक्सप्लोर करना, वर्ल्ड को एक्सप्लोर करना। जिनको मुक्ति प्राप्त करनी है उनको कहा जाता है कि यहाँ पर भी मत रुको, सिद्धियों में फंसे रह जाओगे। ये जो उड़ने की कला है, पानी में चलने की कला है, दूर देखने की कला है, ये सब में मत फंसो, नहीं तो फिर तुम फिर फंसे रह जाओगे। तो वहां पर एक चीज का एंट्री होता है, उसको कहते हैं परम वैराग्य, ठीक है। वो आता है और फिर हम बीज को खत्म करने का प्रयास करते हैं। हमारा जन्म क्यों होता है? कर्माशय की वजह से होता है। हमने जो कर्म किया है उसका एक संचय होता है, उसका एक स्टोरेज होता है, ठीक है, और वो हमारे संस्कार का निर्माण करते हैं, ठीक है। संस्कार से हमारा मेंटल मॉडिफिकेशन, हमारे इस जीवन का जो हमारा बिहेवियर है है ना। दो भाई अलग बिहेव करते हैं, उसका कारण होता है संस्कार। हम कहते हैं कि इसका संस्कार ठीक नहीं, इसको संस्कार हम ठीक करना चाहते हैं। तो उस संस्कार को, उस कर्माशय को जो ध्वस्त कर देता है, उस बीज को जो खत्म कर देगा, तभी उसका जन्म नहीं होगा। आइदर आप भोग के करो, आपने अगर पाप किया तो उसका भोगो, पुण्य किया तो उसका भी भोगो, एग्जॉस्ट कर दो अपने कर्माशय को तो आपका जन्म नहीं होगा, ठीक है। तो उसको हम कहते रहे निर्बीज समाधि, वो सबसे एंड में हम लोग उसको कहते हैं असंप्रज्ञात समाधि। वहां पर प्रज्ञा भी नहीं है, मतलब वो जीवात्मा को समझने की कोई अब क्यूरियोसिटी नहीं रही, खुद को समझने की क्यूरियोसिटी नहीं रही, अब बस विलीन होना है परमात्मा में। तो उसके बहुत पहले का स्टेज है, मतलब अगर तोड़ें तो आप देखिए वितर्क अनुगत, देन विचार अनुगत, आनंद अनुगत, है ना, अस्मिता अनुगत, उसके बाद असंप्रज्ञात आती है। मतलब ये अंत में इतना पांच स्टेज है। तो भगवान बुद्ध की जो समाधि देख रहे हैं तो वो आनंद अनुगत समाधि है, जो हम कहते हैं खड़े होकर जो वो, अ, समाधि में है। तो हम लोग उससे भी पहले रुक रहे हैं, पहले दो में ही, वितर्क और विचार में ही, जहां पर सिर्फ हमारा कॉग्निटिव स्किल सेट जो है वो बहुत अच्छा ठीक हुआ है। अब हम परमात्मा के विषय में अगर बात होगी, आत्मा के विषय में बात होगी, तो विदाउट एनी कंफ्यूजन हम चीजों को समझेंगे, मतलब हमारा पाथ और वेल डिफाइंड हो जाएगा, इजी हो जाएगा हमारे लिए आगे बढ़ना।
नमस्ते रवि जी, फैंटास्टिक प्रेजेंटेशन। आप इतनी अच्छी तरह बात करते हैं, सिंपल समझाते हैं, लेकिन इतना क्लियरली समझाते हैं, मैं क्या बताऊं आपको। बहुत बहुत आपकी शुक्रिया अदा हूँ मैं। अ, मेरा बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, क्योंकि हमारे शास्त्रों में, टेक्स्ट में जिस तरह से वर्ड्स को हम लोग यूज करते हैं, सॉरी मैं हिंदी इंग्लिश जरा मिला के बोल रही हूँ, <laughs> माफ कीजिए।
ठीक है, ठीक, कोई बात नहीं।
जैसे वर्ड्स को यूज करते हैं हम आमतौर पे जैसे यूज करते हैं कोलोकियली, उसका अलग सा मीनिंग बन जाता है, तो इसलिए मुझे थोड़ा सा कंफ्यूजन हो गया है। एक तो आपने बताया अनुमान हम जस्ट नॉर्मली यूज करते हैं एस्टिमेशन, उस हिसाब से अनुमान का मतलब नहीं है। आपने कुछ कुछ फिर समझाया, लेकिन मेरे लिए थोड़ा ज्यादा इन्फॉर्मेशन हो गया, अगर आप वो समझा सकें। और दूसरा है प्रज्ञा। प्रज्ञा मेरा अंडरस्टैंडिंग था कि ये, um, विजडम है। आ, आप जरा समझाइए, मैंने गलत समझा है या किस तरह मुझे समझना चाहिए। Thank you.
Okay, अनुमान, अ, जैसे वेदर फॉरकास्टिंग होती है, दैट इज ए अनुमान। हम क्या करते हैं कि पास्ट एक पैटर्न ग्राफ की एनालिसिस करते हैं और उ-, उसके एक सीरीज ऑफ कुछ पैटर्न चलता है, वो ग्राफ का एक कोई वाई और एक्स के बीच में रिलेशन होगा, उसके हिसाब से हम प्रिडिक्ट करते हैं कि अब ये हो सकता है, ठीक है। तो हम यहाँ वाइल्ड गेस नहीं करते हैं, हम क्या करते हैं कैलकुलेटेड वे में या पास्ट एक्सपीरियंसेस से हम अपने, अपने अभी के जजमेंट को रिफाइन करते हैं। हमारे सामने वो हो नहीं रहा है, मतलब, अ, जैसे अगर कहीं धुआं आपको दिख रहा है, है ना, स्मोक है, बहुत दूर है, तो आप ये जज तो कर ही सकते हैं ना वहां आग होगा, है ना। क्यों होगा? क्योंकि आग और धुआं को आपने इन कॉम्बिनेशन देखा है। तो पास्ट आपकी कोई स्मृति है, आपने प्रत्यक्ष उसका किया है, सेंस ऑर्गन ने अनुभव किया है, उसके बेसिस पर आप अभी जज कर रहे हैं, रैशनैलिटी अपनी दिखा रहे हैं, लॉजिकली डिडक्ट कर रहे हैं कि ऐसा है तो ऐसा होगा, ये इसके साथ में ही होता है, ठीक है। तो हम कहते हैं कि यहाँ पर आप अनुमान कर रहे हैं, ठीक है। एंड अनुमान उन चीजों का नहीं कर सकते जिसका आपने प्रत्यक्ष नहीं किया। जैसे भगवान का आप अनुमान नहीं कर सकते, आत्मा का आप अनुमान नहीं कर सकते, क्योंकि समहाउ वैसा कुछ पैरेलल इवेंट आपके एक्सपीरियंस में होना ही चाहिए, तभी उस चीज का अनुमान होगा, है ना। जिस चीज का कोई प्रत्यक्ष नहीं है उसका कोई अनुमान नहीं होगा, ठीक है। तो आप गर्म बर्तन को छुएंगे आपका हाथ जलेगा, ये आप अनुमान से जानते हैं तो आप नहीं छुएंगे बर्तन को, ठीक है। तो ये जो प्रोसेस है, डिसीजन आप ले रहे हैं, निर्णय कर रहे हैं based on your cognitive sense, past में जो है, है ना, डिडक्ट कर रहे हैं, तो वो अनुमान है यहाँ पर, ठीक है। दूसरा जो आपका जो प्रश्न था प्रज्ञा, यस, तो विजडम जो है, तो ऑफ कोर्स मतलब विजडम ही है ये, लेकिन प्रज्ञा जो ऋषि वाली यहाँ जो प्रज्ञा है वो एकदम शुद्ध हो गई है, मतलब पास्ट लाइफ का, पास्ट इवेंट का आप पर कोई फर्क नहीं पड़ रहा है। जैसे अगर हम बोले कि धृतराष्ट्र है तो वो बचपन से देख रहा है कि पांडवों को ज्यादा वैल्यू मिल रहा है, प्रजा उसको ज्यादा सपोर्ट कर रही है, वो ज्यादा धार्मिक है, वो देख रहा है कि उसके बच्चे शल्य मामा के पास हैं, वो ये देख रहा है कि गांधारी भी जो है, मतलब वो समहाउ उसकी जो अपब्रिंगिंग हो रही है बच्चों की और उसका जो अनुभव, उसको ये लग रहा है कि ये गलत हो रहा है मेरे बच्चों के साथ। तो जब भी एक डिसीजन लेना होगा कि राजगद्दी पर कौन बैठेगा, तो वो ऐसा जजमेंट, वो ये नहीं जजमेंट करेगा कि धर्म के आधार पर रखना है या आ, उसकी एलिजिबिलिटी, कैपेबिलिटी है ना, उसके आधार पर हम उस पोस्ट हैंडलिंग को दे रहे हैं। नहीं, मेरा पास्ट एक्सपीरियंस इसके साथ अच्छा था तो मैं इसे आगे बैठा देता हूँ। तो ये विजडम नहीं है, ये प्रज्ञा नहीं है, है ना। आपने फेवर कर दिया, क्यों? क्योंकि आपका एक एक्सपीरियंस था, अनुभव आपका अगर खराब हो जाता है, जैसे मेल फीमेल का ही अगर हम रिलेशनशिप पे बात करें, तो अगर आपका अनुभव खराब है अपोजिट जेंडर के साथ पास्ट मतलब 10-15 साल से, तो आपका अभी का जो जजमेंट होगा उसी बेसिस पर होगा, आपका अभी का जो स्टेटमेंट होगा उसी बेसिस पर होगा। आप सिचुएशन को ऐसे ही वाइल्ड गेस कर देंगे, नहीं यही गलत किया होगा, इसने ही गलती की होगी। तो यहाँ पर आप अनुमान भी नहीं कर रहे हैं और यहाँ पर आपके पास प्रज्ञा भी नहीं है। ये होता है संस्कार दोष, है ना।
आप बायस्ड इसलिए हैं क्योंकि आपको एक्सपीरियंस मिला है, वो एक्सपीरियंस झूठा नहीं था, ठीक है, ऐसा नहीं कि वो झूठा नहीं था, बट समहाउ हर व्यक्ति का एक्सपीरियंस एक लिमिटेड डायमेंशन में होता है। दुनिया में हर तरह के एक्सपीरियंस है और अब हमारा पूरा जीवन बड़ा छोटा है कि सब हम एक्सपीरियंस कर लें, ठीक है। तो एक्सपीरियंस के बेसिस पर हम जजमेंट करते हैं, फेवर करते हैं, डिसाइड करते हैं, स्टेटमेंट देते हैं, किसी से हम सपोर्टिव हो जाते हैं, किसी से हम इरिटेट हो जाते हैं। यहाँ पर हमारा प्रज्ञा नहीं है, ये विजडम कहीं भी नहीं है ये, है ना। तो प्रत्यक्ष मेरा ठीक हो जाए, अनुमान मेरा ठीक हो जाए, मेरे जो सेंस, अनुभव, एक्सपीरियंस करने की जो पूरी कैपेसिटी है वो शुद्ध हो जाए, तभी आपको प्रज्ञा मिल रही है। और वो समाधि के बाद है, वो अब बहुत हाई लेवल वाली समाधि नहीं है, शुरुआत वाली समाधि है, ठीक है, जो हम कह रहे हैं संप्रज्ञात समाधि। स्टिल लेमैन के लिए, हम कॉमन पब्लिक के लिए वो भी बहुत हाई लेवल की चीज हुई, बट एक महान योगी के लिए वो इंटरमीडिएट स्टेज है, बहुत शुरुआती स्टेज है। और जो भगवत गीता में आता है स्थित प्रज्ञ, तो यही प्रज्ञा को स्टेबलाइज अगर हमने नहीं किया है, है ना, कभी हम विजडम दिखाते हैं, कभी हम फिर हमारा विजडम नहीं दिखता है, ठीक है। तो प्रज्ञा बहुत स्टेबलाइज्ड फॉर्म होती है। आप सिचुएशन के हिसाब से विजडम दिखा रहे हैं, फिर नहीं दिखा रहे हैं, तो इसका मतलब प्रज्ञा अभी आई नहीं है। समहाउ बस अनुमान आपका ठीक हुआ है, लॉजिकली आप ठीक कर रहे हैं, सोच रहे हैं।
तो रवि जी, इज अनुमान मोर लाइक परिकल्पना, हाइपोथेसिस? इन दोनों में क्या अंतर रहेगा, अनुमान और परिकल्पना?
हाई हाइपोथेसिस को हम लोग प्रमेय कहते हैं संस्कृत में, ठीक है, प्रमेय कहते हैं। अनुमान इज, अनुमान क्या है ना कि एक मीन्स ऑफ नॉलेज होता है, हम किसी चीज को कैसे ग्रहण करते हैं। एक, एक होता है शब्द प्रमाण, हमने कुछ शास्त्रों को पढ़ा, ठीक है। एक होता है प्रत्यक्ष प्रमाण, हमारे जो आंख, नाक, कान, जिह्वा, त्वचा जो हम कह रहे हैं उससे हमने सेंस किया, दो हो गया, ठीक है। अब इन दोनों से जो परे है, डायरेक्टली हम परसीव नहीं कर पा रहे हैं, तो हम एक रिलेशनशिप स्टैब्लिश कर रहे हैं, जैसे कॉज इफ, कार्य कारण सिद्धांत। हमने ये कैसे अनुमान लगाया, मतलब कि ब्रह्मांड जिससे भी बना है वो पूरा ब्रह्मांड है, ये कैसे अनुमान लगाया? क्योंकि हमें ये पता है कि एक जो बरगद का बीज है, सीड है, उससे पूरा बरगद निकलता है। एक सैंड का जो पार्टिकल है उससे बरगद नहीं निकलता है। तो ब्रह्मांड उसी चीज से बनेगी जो पूरा ब्रह्मांड होगा, है ना। तो ये कैसे हम यहां तक पहुंचे, ये अनुमान है। और इस ये, ये हम कैसे जस्टिफाई कर रहे हैं, कैसे समझ रहे हैं, क्योंकि हमने प्रत्यक्ष देखा है कहीं और, सीड और सृष्टि के अन, मतलब जो बीज और जो सृष्टि हो रही है उसमें एक रिलेशनशिप है, है ना। हर चीज का कुछ ना कुछ कारण होगा, उसका रूट कॉज होगा, वो रूट कॉज को जज कर पाना अनुमान है, है ना। Root cause analysis is the अनुमान।
I want to tell you that, uh, you right now mentioned about the uncertainty principle of Heisenberg only. So can we consider the Maya with the wave nature of the part particle and the particle nature, uh, to be the Kaya of something? Can we explain like this?
Parallel draw किया जा सकता है, बट वहां पर होता क्या है, हाइजेनबर्ग अनसर्टेनिटी प्रिंसिपल होती क्यों है? क्योंकि वो इंस्ट्रूमेंट का लिमिटेशन है। जो हम यंग्स डबल स्लिट एक्सपेरिमेंट में जो इंस्ट्रूमेंट हम लगाते हैं, तो बिना इंस्ट्रूमेंट के सब ठीक चल रहा होता है, जैसे ही हम डिटेक्टर लगाते हैं रिजल्ट बदल जाते हैं। ये कैसे हो गया? मतलब हम कह रहे हैं कि अपना ऑब्जर्व करने की जो, जो पोजीशन है, दृश्य और दृष्टा जो हम जैसे हम कहते हैं वेदांत में, तो ऑब्जर्व हम जैसे करेंगे रिजल्ट हमें वैसा मिलने लग जा रहा है, मतलब सेम रिजल्ट नहीं मिल रहा है, ठीक है। तो हम वहां पर ये समझ सकते हैं कि ये जो सृष्टि है इसमें एक कॉन्शियस एंटिटी है, ठीक है, और भौतिक जगत है, ये दोनों के कॉम्बिनेशन में है, ठीक है। आप लाइट को बोल दिए डुअलिटी है, वो पार्टिकल भी है, वो वेव भी है। इलेक्ट्रॉन पे बोल दे रहे हैं वो पार्टिकल भी है, वो वेव भी है। बट ये डुअलिटी, अब ये नेचर होगा तब वो नेचर होगा, ये डिसाइड कैसे हो रहा है? कॉन्शियस एंटिटी से, ठीक है ना। तो माया और काया शब्द आपने प्रयोग किया, तो माया तो है वो तो है कि जो आपको मिथ्या ज्ञान दे रहा है, आपको जो एग्जैक्ट ज्ञान है जीवात्मा के बारे में आपको कभी नहीं पता चलेगा, परमात्मा के बारे में आपको पता नहीं चलेगा, है ना। आपको लगेगा कि यही जीवन है, ये आखिरी जीवन है, जो योलो बोलते हैं ना, यू ओनली लिव वंस, तो प्लेजर के लिए जी जाओ, बस यही करो। या बहुत परेशान हो जाते हैं अगर हम मिलियनर नहीं बन पाए, स्टार्टअप फेल कर गया, तो ऐसा लगता है कि जीवन में एक ही मौका मिला था वो भी हम लूज कर दिए और मेरे जीवन में कुछ बचा नहीं है। तो ये सब करवा कौन रहा है? ये माया कराता है। तो ये हम कहते हैं पर्दा, रियलिटी से हमको जो दूर कर दे रहा है अपने स्वरूप से। Fundamentally who am I and what am I, ये पता ही नहीं है हमें, ये माया के वजह से होता है, ठीक है। तो इसको जो आप कंपेयर आपने किया हाइजेनबर्ग अनसर्टेनिटी प्रिंसिपल से, ये पैरेलल्स ना मतलब होता है कि बहुत ड्रॉ किया जाता है। अब जैसे अणु को एटम बोल देते हैं, ये तब बोला गया था अणु को एटम जब पता चला था कि एटम को तोड़ा नहीं जा सकता, है ना। science में ये हुआ था कि अच्छा फंडामेंटल एंटिटी एटम है, इसके बाद हम नहीं तोड़ सकते। तो अणु का डेफिनेशन हमने पढ़ा था कि वो नित्य है, वो इटर्नल है, वो सृष्टि के निर्माण के पहले भी है, निर्माण के समय भी है, निर्माण हो रहा है उस समय भी है, अभी हमारे साथ भी है। और हम जानते भी है हर चीज अणु से बना है। अगर हम एटम उसको गलत ढंग से समझना भी चाहे तो हम जानते हैं कि इलेक्ट्रॉन जो है वो प्लांट्स में भी है, इलेक्ट्रॉन जो है वो ह्यूमन में भी है, इलेक्ट्रॉन वो पत्थर में भी है, ठीक है। लेकिन फिर एटम टूटने लगा, फिर बोले कि नहीं वहां तो क्वार्क्स है, वहां स्ट्रिंग थ्योरी आ गई, वहां तो न्यूक्लियस है, उसके अंदर बोजोन्स हैं, लेफ्ट बहुत सारे पार्टिकल्स हैं। तो फंडामेंटल पार्टिकल एटम नहीं हुआ।
लेकिन अणु का डेफिनेशन ही है फंडामेंटल पार्टिकल, और हमने उसको इंस्ट्रूमेंट से नहीं नापा है, ठीक है। तो अंतर क्या है अणु और एटम में? Atom is the earth element. हमेशा देखिएगा, hydrogen, helium, lithium, boron, calcium, जितनी भी चीजें हैं, those are पृथ्वी तत्व, सब पृथ्वी तत्व हैं, ठीक है। सब माइंस से मिलते हैं, वो पार्टिकल के रूप में पानी में हो, गैस में हो। अणु जो है वो पांच प्रकार, चार प्रकार का वैशेषिक दर्शन जो कह रहा है, है ना। आकाश तत्व हो गया, अणु नहीं होता है, वो विभू परिमाण है, वो पूरा फैला हुआ है, वो माइक्रो लेवल पे नहीं है। तो हम कह रहे हैं अग्नि, वायु, जल और पृथ्वी, ये चार जो है फंडामेंटली अणु हैं। तो फ्लूइडिटी, कोई भी चीज लिक्विड में क्यों कन्वर्ट हो जा रही है, वो जल तत्व की वजह से। आपको भूख क्यों लग रहा है पेट में, वो अग्नि तत्व की वजह से, ठीक है। वायु तत्व जो प्राण जिससे संबंधित है, ठीक है। तो ये हर तत्व जो है, हर जो जड़ वस्तु है, उसमें ये चारों है, ये एक सिर्फ नहीं है, चारों है। तो ये एक डेफिनेशन है एटम और अणु में। अणु चार अणु मिलके कोई एक चीज बनाता है, ठीक है। और एटम फंडामेंटली अपना रेप्लिका बना करके वो जो होता है वो होता है, मतलब एक ही एंटिटी हम बात करते हैं, बाय डेफिनेशन हम बोल रहे हैं, सृष्टि में हो रहा है अणु वाला ही, ठीक है। ये चार का ही जो है मेन संबंध है।
Ravi ji, Rishi Kanad as a person कैसे थे, उनके व्यक्तित्व के बारे में भी थोड़ा सा कुछ बताइए।
एक ऋषि ग्रंथों में समस्या नहीं बोलेंगे, वो अपने आप को कभी मेंशन ही नहीं करते थे। मतलब ये आप अगर देखेंगे, ठीक है, जैसे पतंजलि, महर्षि पतंजलि ने नहीं मेंशन किया, ठीक है, वो फिर राजस्थान में जो है पुष्यमित्र शुंग के काल का एक लिपि मिला कि अच्छा इस समय महर्षि पतंजलि थे, ठीक है। तो कणाद भी लोग वो शब्द से अपना बहुत सारी कहानियां गढ़े हैं, जैसे वो कहते हैं कि अच्छा कण से बना हुआ है, शब्द जो है कण, तो कण को खाने वाला। तो कुछ लोगों ने कह दिया कि जो खाना बचा कुचा होता था उसको जमा करके वो खाते थे, तो उसको उन्होंने कणाद कह दिया। कोई कहते थे कि उनका नाम उल्लू के रूप में था, उल्लू। तो ये सब जहां तक मुझे लगता है ये बस कल्पना कर रहे हैं उस शब्द के आधार पर। लेकिन एक ये आप समझ सकते हैं कि कणाद जो है वो उनका असली नाम नहीं होगा, मतलब उनका जो नाम ये उपाधि होगी उनकी, ठीक है। कणाद उनका नाम नहीं होगा जो उनको दिया गया होगा उनके माता-पिता के द्वारा, ठीक है। तो कणों के रूप में उन्होंने बात की है, एक ये चीज हम समझ सकते हैं। इस शब्द का अर्थ होता है कणों को खाने वाला, ठीक है। तो एंड ये बस ये हम कह सकते हैं कि न्याय दर्शन के पहले का है ये विषय, मतलब ऋषि गौतम जो महर्षि गौतम है उसके पहले के। अब अगेन गौतम जो है वो गोत्र नाम होता है, है ना, तो कौन वाले महर्षि गौतम है ये भी पता करना कठिन हो जाता है। तो लेकिन ये है कि न्याय दर्शन के पहले ये विषय लिखा गया था और सांख्य दर्शन के बाद का ये विषय है। तो कपिल मुनि के बाद होंगे, ठीक है, और गौतम ऋषि के पहले होंगे।
Ravi ji, मैं I'll ask you the question in English. आप डिसाइड कर लीजिएगा whether it's relevant to this talk or not.
Yeah.
I think it might be. Uh, आपने जिस तरह समझाया कि how our rishis and munis try to understand things, which is very different from how Westerners do it. Along the similar lines, they have, you know, we have an understanding of manas and buddhi, ahankar, chitta, whereas they have the understanding of my uh, brain's activity as the mind. Very different descriptions of mind. So based on their description, they have gone down the path of understanding psychology, neuropsychology, psychiatry, etc. How do you counter them? I only ask this because I live abroad and I find it really hard because somewhere I don't have the Shastra knowledge like you, but I have the essence in me. So I am driven towards the Indian way of thinking without having the basis of study because we were never taught. And what they say to me doesn't gel. There's no way for me to say that, you know, they won't take your word for it because they'll say, well, we can't measure your awareness or consciousness. You know, Chaitanya, I can't measure it. We don't know that. We don't value that. And what we are seeing on the outside, measuring with our instruments, based on that, we cannot trust you. We need proof. Whereas I'm saying, well, I do have a higher awareness, so I know what I'm talking about. How do you get past that paradox? Because it denies real life experience of human beings. And that's an injustice of sorts.
Actually, uh, they believe in logical deductions are infallible. Okay, uh, and it is necessary to, uh, to have a hypothesis and at least उसको आपको गलत साबित करना है या सही साबित करना है। उनका एक मेथडोलॉजी है और उसमें वो काइंड ऑफ एक सुपरस्टिशियस हो गए हैं। ये मैं क्लियरली बोलना चाहूँगा, जैसे रिलीजन में भी होता है कि सुपरस्टिशन आ गया, वैसे ही साइंस में भी एक सुपरस्टिशन है कि ऐसे ही हम करेंगे, there are no other way around. तो आप सोचो ना कि न्यूटन के समय में तो आइंस्टीन है नहीं, बट आइंस्टीन ने बोला ना कि न्यूटन के जितने भी सारे मेथडोलॉजीज है वो गड़बड़ी थे, लेकिन न्यूटन के मेथडोलॉजी से हमें इंजीनियरिंग में मदद मिलती है, हमें इंस्ट्रूमेंट्स हमें बनाने में मदद मिला, हमें एक जनरल एनालिसिस करने में हेल्प हुआ। तो एक हम बोलते हैं कि एक वैल्यू होती है, एक कुछ रिजल्ट आ रहा है आपका एक एक्सप्लोरेशन मेथडोलॉजी से। ये तो वात पित्त कफ को भी नहीं मानते हैं, ये कहते हैं ये त्रिदोष क्या है, what is this framework, पंच महाभूत फ्रेमवर्क है। बट हमें ये पता है कि आयुर्वेद से लोग क्योर होते हैं। ये कहेंगे बहुत प्रिमिटिव है, ये तो मॉलिक्यूलर बायोलॉजी भी नहीं देख रहे हैं, माइक्रोबायोलॉजी भी नहीं देख रहे हैं, तो how they can be so sure कि ये मेडिसिन इस पर काम करेगा। तो हमारा फ्रेमवर्क हम कह रहे हैं कि वात पित्त कफ है, पंच महाभूत पर जो है फ्रेमवर्क बैठा हुआ है। तो मैं ये कहना चाह रहा हूं कि why we are trying to fit into their definitions of something, मतलब हमें उनके वैलिडेशन के लिए जो है हम, हमें जो है एक्सप्लोर करके जो उसके रिजल्ट से यूटिलिटी जो है, हम कहते हैं यूटिलिटी अगर हमारे में आ रही है, उसका कुछ हम उसको रिजल्ट ओरिएंटेड बना सकते हैं, यूटा है ना, तो वो हमारे लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। और अभी हमने कहा कि जो नित्य है उसको मेजर कर ही नहीं सकते, तो ये आपके मेजरमेंट की लिमिटेशन है, इस बात को उनको याद दिलाना बहुत जरूरी है, ठीक है। ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है कि एक मेजरमेंट की भी आपकी बहुत, आप अग्निहोत्र को क्यों पालन कर रहे हैं जब आपको समझ में नहीं आ रहा है कि अग्निहोत्र क्या कर रहा है। अग्निहोत्र को बहुत पूरे दुनिया में फॉलो करते हैं, एग्रीकल्चर में फॉलो करते हैं, डिप्रेशन को क्योर करने के लिए फॉलो करते हैं, कॉर्टिसोल को कम करने के लिए फॉलो करते हैं। और उन्होंने देखा कि अच्छा हमने तो लॉक कर दिया, दो रूम को पूरा का पूरा लॉक कर दिया, कोई स्मोक नहीं जा रहा है, कोई धुआं नहीं जा रहा है, तो समहाउ कोई केमिकल इंग्रेडिएंट नहीं जा रहा है, तो कोई कैसे इफेक्ट कैसे कर सकता है। तो उन्होंने सोचा अच्छा ये तो कोई इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड जैसा कुछ बना रहा है क्या, but somehow they can not understand क्योंकि प्राण को वो समझ नहीं पाते। तो ये उनकी इनकेपेबिलिटी है कि उन्होंने डिफाइन जो किया है वर्ल्ड को, उसके जो फंडामेंटल पार्टिकल्स हैं उसके हिसाब से अब बैठ नहीं रहा आगे जा करके, इसीलिए वो एक्सेप्शंस पे बात करते हैं, लिमिटेशंस पे बात करते हैं, एरर पे बात करते हैं, बट फ्रेमवर्क के बारे में नहीं सोचते कि उसमें भी इंट्रिंसिक कोई एरर होगा। तो एक्चुअली उन्हें हमें फॉलो करवाना, मतलब हमारा फॉलोअर उन्हें बनाना चाहिए और हमें अपनी एक्सप्लोरेशन जो है, जो हम कह रहे हैं कि उनके रिसर्च पेपर्स में हमको जर्नल में, पीयर रिव्यूड जर्नल में हमें अपना पब्लिश कराना है, तो ये हो नहीं पाएगा क्योंकि वो डॉगमेटिक अब हो चुके हैं, जो है कि यही राइट मेथड। और वो इसलिए भी हुए क्योंकि बेनिफिट्स बहुत दिया है पूरा ह्यूमैनिटी को, स्मार्टफोन बना, इतने सारे इंस्ट्रूमेंट्स बने, बट समहाउ वो भी सैचुरेट कर चुका है। That's why ये जो यूनिफाइड फील्ड थ्योरी पे बात करते हैं तो बहुत वेदांत को लेके, वेदांत दर्शन से बहुत पैरेलल ड्रॉ करने लग जाता है, अरे ये तो, तो अब जाके वो अप्रिशिएट भी कर रहे हैं, मतलब समहाउ पहले क्यों नहीं अप्रिशिएट कर पा रहे थे, क्योंकि वैशेषिक दर्शन न्यूटन की तरह नहीं बात कर रहा था, क्वांटम की तरह बात कर रहा था, ठीक है ना। तो मोर और लेस हमें अपने काम को, अपने शास्त्रों को थोड़ा सा और उसको अपग्रेड करना, उसकी कमेंट्री को बताना, तब जा करके ये जो है मे बी नैरेटिव को हम शायद कुछ चेंज कर पाए। बट वो मानेंगे नहीं क्योंकि इंस्ट्रूमेंट मेजर नहीं कर सकता।
सर मेरा प्रश्न है कि जैसे धारणा आपने बताया था, उसमें ऋषि, क्या हर ऋषि एक ही चीज पे धारणा करके एक ही एक ही उसके बारे में हर चीज पता करते थे, या फिर हर चीज के बारे में आप पता कर सकते धारणा करके?
ओके, धारणा का जो, ओके।
एक सवाल वो है। और दूसरा सवाल है कि समाधि में, और समाधि क्या हर अ, समाधि आप जैसे बताया कि धारणा के धारणा में एक ही चीज पे करके करते हैं, तो समाधि क्या अ, समाधि अ, कब से शुरू होता है? धारणा के बाद शुरू होता है या ध्यान करने के बाद ही शुरू हो जाता है समाधि? और और अणु और एटम में अंतर क्या है? दोनों आपने बोला कि एटम अलग हो जाता है, अणु अलग है, तो उसमें अंतर क्या है?
ओके, तो ये तीन क्वेश्चन को पहले मैं बता देता हूँ।
जी जी जी।
सबसे पहले तो धारणा ही पहला स्टेप है, देन ध्यान, देन समाधि, ठीक है। तो समाधि सबसे एंड में आता है, ठीक है। नाउ समाधि स्टेज आपने अगर अचीव कर लिया है तो फिर से आप कहीं दूसरे सब्जेक्ट पे धारणा ध्यान समाधि स्टार्ट कर सकते हैं, ठीक है, क्योंकि आपने प्रज्ञा प्राप्त कर लिया है। तो धारणा विश्व की किसी भी वस्तु पर आप कर सकते हैं, ये धारणा का ही डेफिनेशन है। इसलिए आप देखेंगे कि मुक्ति प्राप्त करना है तो कोई मंत्रों से प्राप्त कर रहा है, कोई जप कर प्राप्त कर रहा है, कोई इष्ट देवता से कर रहा है, और कोई श्वासों पर ही फोकस करके भी निर्वाण प्राप्त कर रहा है, भगवान बुद्ध, है ना। आपको भगवान को मानने की ही जरूरत नहीं है, क्योंकि धारणा का विषय एक ही विषय होगा। एकाग्रता मतलब एक अग्र, एक ही चीज को आगे करना, बाकी चीज को पीछे करना, ठीक है। तो परमात्मा को मानने से और इष्ट देव को मानने से एक ये होता है कि फास्ट हो जाता है आपका प्रोसेस, यही है योग सूत्र में, ठीक है। आप नहीं मानोगे तो आपको ज्यादा समय लगेगा, ठीक है। तो किसी भी चीज पर धारणा कर सकते हैं, पत्थर को भी पूज सकते हैं, ठीक है, वहां से भी समाधि आप प्राप्त कर सकते हैं। और समाधि एंड में ही होता है, इसके बाद ही होता है, मतलब धारणा, ध्यान एंड देन समाधि, ठीक है। उसका जो अणु का डेफिनेशन है और एटम का, मैं बोला कि क्यों सेम था एक पॉइंट ऑफ टाइम पे, अभी मैं क्यों बोल रहा हूं कि अलग हो रहा है, क्यों? क्योंकि जब हम एटम को डिफाइन किए थे कि this is the fundamental entity, अब हम ब्रेक नहीं कर सकते, है ना। हमने टिश्यू को देखा, सेल को देखा, या इधर मॉलिक्यूल को देखा और फिर एटम को देखा, तो हमने उसका नामकरण किया, तो हमने कहा कि अब इसको हम ब्रेक नहीं कर सकते। तो हमने जब अणु का डेफिनेशन देखा तो उसमें लिखा हुआ था कि ये अनब्रेकेबल है, इसके बाद इसका हम डाइसेक्शन नहीं कर सकते हैं। लेकिन एक डेफिनेशन हम भूल गए कि अणु नित्य होता है, अणु नित्य होता है। ये जो एटम है ये E equal to M C square से कन्वर्टेबल है ना, इसको डिस्ट्रॉय करके आप एटम बम भी बना रहे हैं, है ना, आप एनर्जी में कन्वर्ट कर, एक कन्वर्टेबल है, ठीक है। तो एक तो ये, तो अब जो एटम है वो भी टूट गया, वो भी टूट गया, फिर स्ट्रिंग थ्योरी आ गई, फिर वाइब्रेशंस पे हम बात करने लगे। तो अणु जो है वो किसी चीज को जब बनाता है तो सिर्फ एक अणु से एक चीज नहीं बनती है। अगर हम ये पार्थिव शरीर बात करें या पृथ्वी लोक में बात करें तो हर चीज में ये चारों तत्व मिले रहते हैं। मतलब अगर एक आयरन है, लोहा है, तो उसमें अग्नि तत्व भी है, उसमें वायु तत्व भी है, उसमें जल तत्व भी है, और उसमें वो जो हम पृथ्वी तत्व कह रहे हैं वो पृथ्वी तत्व भी है। ठीक है, अब अग्नि तत्व है इसीलिए उसमें केल्विन आ रहा है, टेम्परेचर मेजरमेंट आ रहा है, है ना। उसमें एक इंट्रिंसिक वाइब्रेशन है, उसको हम जब पिघला रहे हैं तो वो फ्लूइड बन रहा है। तो हम कह रहे हैं कि उसमें जल तत्व है, फ्लूइडिटी है, इसीलिए वो वहां पर है। और उसको गर्म कर रहे हैं, वो वेपर बन के वो फिर मतलब उसमें वायु तत्व है इसलिए वो वेपर बन जा रहा है, मतलब गैस बन जा रहा है। ठीक है, तो आप देखिए कि जो भी भौतिक जगत है जिसको भी हम देखते हैं वो एक फंडामेंटल एंटिटी से ना बन करके चार एंटिटी से बना है। ठीक है, तो एटम क्या कह रहा है कि अच्छा ये आयरन है तो ये एफई, ये आयरन ओर है, वहां से माइन से आया, उसको हमने प्यूरिफाई किया, डिस्टिल, डिस्टिल किया, है ना, मेल्ट किया, उसमें से फास्फोरस सल्फर को निकाला एंड then iron आपके सामने प्रस्तुत किया। तो ये क्या है, पृथ्वी तत्व हम कहते हैं बस, मतलब एज पर डेफिनेशन, उनके डेफिनेशन की this is the earth elements, क्या कहते हैं, अर्थ एलिमेंट्स। तो ये एक डेफिनेशन है कि हमारा जो अणु है वो इन कॉम्बिनेशन काम कर रहा है, ये अलग-अलग नहीं है। ठीक है, और उसकी प्रॉपर्टीज है, हर अणु की एक प्रॉपर्टी है, शब्द रस रूप गंध स्पर्श जो कह रहे हैं, जिससे वायु की एक प्रॉपर्टी है कि टच का सेंसेशन आपको देता है। तो कोई चीज छू रहे हैं तो वो जो सेंसेशन है तो उसमें अगर वायु तत्व नहीं होगा तो वो टच सेंसेशन ही नहीं आएगा, है ना। तो आ, इस तरह का एक अगर हम डेफिनेशन हम देखें तो ये आपका डिफरेंस है इसमें अणु और एटम में।
तो सर जहाँ तक आपने बात की अणु की, तो क्या अभी जो मॉडर्न science है वो अणु की science को अभी समझ सकता है कि उसके लिए अभी और आगे जाना पड़ेगा science में, मॉडर्न science को? क्योंकि हमारा science तो बहुत आगे है इससे।
ओके, देखिए सांख्य में पूरा जो इवोल्यूशनरी प्रोसेस है उसको तो एक्सेप्ट ही नहीं करेंगे वो। जो इवोल्यूशनरी प्रोसेस है कहते हैं कि पुरुष है, प्रकृति है, ये मिले, इक्विलिब्रियम टूट गया सात्विक राजसिक तामसिक का, तो जन्म हुआ महत तत्व का, बुद्धि तत्व का। ये कलेक्टिव इंटेलिजेंस होता है। मतलब जो आप देखेंगे ये मैट्रिक्स मूवी है, है ना, मैट्रिक्स मूवी की हम सभी इंटेलिजेंस के अंदर जो है हम काम कर रहे हैं। तो इलॉन मस्क कह रहे हैं कभी-कभी कि सिमुलेशन के अंदर तो नहीं है हम सभी, ठीक है। तो एक कलेक्टिव इंटेलिजेंस जो है वो बुद्धि तत्व है, और उसको जब इंटेलिजेंस इंडिविजुअलिटी में आती है तो हम कहते हैं कि ये अहंकार है। अहंकार इज इंडिविजुअलिटी, आप मेरे से अलग हैं, ये अहंकार की वजह से है। यही त्यागने पर लगता है कि सब ब्रह्म है, ठीक है। तो अहंकार के बाद आता है, हम कहते हैं कि तन्मात्राएं आती है। तो ये सारे जो टर्म्स है ना, शब्द रस रूप गंध स्पर्श, इसको अभी के science के आप समझते हैं सेंस, सेंसेस।
सेंसेस। ये सेंसेस से थोड़ा सा एक एक लेवल और सूक्ष्म है। It's not just pure senses, ये सूक्ष्म भूत है क्योंकि उसमें से ही पंच महाभूत क्रिएट होता है। तो एंड में हमारा पार्टिकल बनता है। ये कहेंगे हिग्स बोसोन पार्टिकल, मतलब ये जब इवोल्यूशन की बात करेंगे तो पार्टिकल से ही शुरू करते हैं, हमेशा ये ढूंढते हैं पार्टिकल को, ठीक है। और हम कह रहे हैं कि पार्टिकल सबसे एंड में आता है, तो ये जब तक उस बैरियर को ही नहीं पार करेंगे थॉट को कि something can exist even without measuring it, even without experiencing it, इसको आप मैथ्स से, साइन, अनुमान से किसी और तरीके से पहुंचो या प्रज्ञा लेकर के समाधि लेकर पहुंचो, ठीक है। तो ये कॉन्शसनेस जो है ना, ये क्यूरियोसिटी है सबकी, लेकिन उसको एक्सेप्ट नहीं कर पा रहे। लेकिन ये इवोल्यूशन को आपने देखा कि ऐसे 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 है, तो आप कॉन्टेम्पलेट कर सकते हैं।
रवि जी, अभी जो आपने जानकारी दी उससे रिलेटेड अगर कुछ पुस्तकें हैं, कुछ बुक्स हैं, तो आप श्रोताओं को बताएं।
ओके, मैं हिंदी वर्जन ही प्रिफर करता हूँ, उसमें संस्कृत का वो शुद्ध स्वरूप में रहता है। तो आचार्य उदयवीर शास्त्री जी की पुस्तक वैशेषिक दर्शन, वो पूरा सीरीज ही है, षड दर्शन का ही है, तो वैशेषिक दर्शन की वो पुस्तक हो गई। और सत्यजीत आर्य जी को ही मतलब गुरु स्वरूप मैंने उनसे ही सारा सीखा है, ठीक है। तो जो आर्ष न्यास है, गुरुकुल है, गुरुकुल परंपरा से आती है, तो उन्होंने इन विषयों को बताया है। तो उन्होंने बहुत अच्छे ढंग से, मतलब क्योंकि इस विषय को वो बहुत अच्छे से जान सकता है, समझ सकता है, जो मॉडर्न साइंस, जो अभी के साइंस है उसके भी टर्म्स और फेनोमेना को अगर समझ रहे हैं तो बहुत मजा आता है वैशेषिक दर्शन को देखने में। नहीं तो फिर यहाँ पर वो फिलोसफी के अंडर बस रह जाता है।